मद्री नीरज बबलू ने बड़ा बयान दिया है नीरज बबलू ने कहा कि नितीश कुमार को अच्छा मंत्राले मिले इससे बिहार को फाइदा होगा विपक्ष पर पलटबार करते हुए उन्होंने कहा कि पूरे विपक्ष को जितनी सीटे आई बीजपी को उससे ज्यादा सीटे मिली है सुरिये क्या कुछ कह रहे है सरकार एक बार फिर से बनने जा रही है सभी बैठके हो चुकी है नरेंदर मोदी को फिर से एंडिये का नेता चुन लिया गया है हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री है नीरज बबलू उन से जान लेते हैं नीरज बबलू जी जो चुनाव परिणाम आए सभाविक तोर पर कई सवाल है इसके साथ लेकिन सरकार भी बन रही है देखिए सरकार एंडिये की देश में बन रही है और तीसरी बार माननिया प्रधान मंत्री जी प्रधान मंत्री बनने जा रहे है ये देश के लिए एक बड़ा सुब संके थे देश के मद्दातों को हम लोग का वार ब्यक करते मद्दातों का जिन्होंने तीसरी बार मानने नरेंद मोदी जी को प्रधान मंतरी बनने का मुखा दिया और इससे ये भी तै हो गया है कि देश हमारा निश्चित रुप से आगे बढ़ेगा देश का संपूर्ण विकास होगा और देश हमारा आर्थिक सक्ति में काफी मजबूत होगा हम लोग ये मानते हैं कि तीसरी अस्थान पर हम इस बार पहुंच जाएंगे ये देश के लिए काफी सुखत संदेश ये भी सवाल है कि अब जेडी यू की भूमिका क्या होगी क्योंकि पिछले बार सरकार में जेडी यू की भूमिका नहीं रही थी लेकिन इस बार जेडी यू की बड़ी भूमिका सुनने में आ रही है मन पसंद हो सकता है क्याबिनेट का बर्त मिले पिछली बार भी जेडियू साथ में थी इस बार भी जेडियू साथ में रहेंगे और मुझे लगता है कि मंतराले उंतराले कोई वड़ा विशे नहीं है ये आपस का बात है जो चाहेंगे वशा होगा राज के विकास के लिए अगर अच्छे मंतराले मिलते हैं तो ये राज क साथ मिलकर ही चुनाव लड़ेंगे अगर नितीश कुमार को केंद्रिय काबिनेट में बेहतर बर्थ मिलता है तो सुभाविक तोर पर ये बिहार के लिए एक अच्छे संकेत होंगे आज तो संद्रा कसिस्नी उस पटना